Gujarat Titans versus Kolkata Knight Rider के बीच खेले गए धमाकेदार मुकाबले में कप्तान hardik pandya की दमदार पारी ने टीम गुजरात टाइटंस को एक धमाकेदार जीत दिलाई। आप सभी को बता दें, भले ही मुकाबले के मैन ऑफ द मैच बने राशिद खान, लेकिन जो पारी रही थी hardik pandya की, उसके दम पर ही जीत की नींव लिखी गई थी। जानकारी दोस्तों, ये मुकाबला दिन का था और यहाँ पर टॉस जीतकर hardik pandya ने एक ऐसा फैसला लिया जो अभी तक बाकी टीमों के कप्तान ने नहीं लिया था। जी हाँ दोस्तों, टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का ये फैसला। अब गुजरात टाइटंस की टीम पहले बल्लेबाजी करने उतरी। टीम की शुरुआत खराब रही थी क्योंकि शुभमन गिल पाँच गेंदों में सात रन बनाकर पवेलियन वापस चले गए थे। पैट कमिंस की जगह पर Tim Southee यहां पर खेल रहे थे इस मुकाबले में। लेकिन आप सभी को बताएं किस तरीके से वृद्धिमान शाह शुभमन गिल की जोड़ी जो थी पिछले कुछ मुकाबलों से अच्छा कर रही थी, लेकिन इस मुकाबले में शुभमन गिल को शांत रखा KKR की टीम ने। लेकिन उसके बाद hardik pandya और वृद्धिमान शाह ने एक बेहतरीन ओपनिंग पार्टनरशिप के बाद एक तीसरे विकेट, दूसरे विकेट के लिए अच्छी पार्टनरशिप जमाई, जहां पर आठ रन पर पहला विकेट गिर चुका था तो तिरासी रन पर दूसरा विकेट आया, यानी कि तिरासी रन पर दूसरा विकेट, पिचहत्तर रनों की पार्टनरशिप दोनों बल्लेबाजों के बीच करीब हमें देखने को मिली। वृद्धिमान शाह ने इस मुकाबले के दौरान पच्चीस गेंदों में पच्चीस रन और वहीं hardik pandya ने महज उनचास गेंदों का सामना करते हुए सड़सठ रन की पारी खेली। सड़सठ रन, चार चौके दो छक्के की मदद से एक सौ छत्तीस का इस बीच उनका स्ट्राइक रेट था। और Rinku Singh ने कैच पकड़ा था, Tim Southee थे गेंदबाज जब इनका विकेट गिरा था, और इनका विकेट गिरा था अठारहवें ओवर की दूसरी गेंद पर जब टीम का स्कोर एक सौ अड़तीस रन था। जी हाँ दोस्तों, एक सौ अड़तीस रन पर टीम का चौथा विकेट गिरा था यहाँ पर गुजरात टाइटंस का। उसके बाद डेविड मिलर मैदान पर थे, लेकिन उनसे उम्मीद ज़्यादा की नहीं गई क्योंकि बीस गेंदों पर सत्ताईस रन उन्होंने बनाए, बारह गेंदों पर सत्रह रन बनाए राहुल तेवतिया ने। और रसल का तो आखिरी ओवर मतलब बहुत ही गजब का था। आखिरी ओवर में उन्होंने एक ओवर में पाँच रन देते हुए चार विकेट चटकाए, तो वहीं तीन विकेट Tim Southee ने, Umesh Yadav ने एक विकेट और Shivam Mavi ने एक विकेट चटकाया था। लेकिन वहीं कोलकाता नाइट राइडर की बात करें, चेस करते वक्त KKR की तरफ से सिर्फ Andre Russell का बल्ला चला और Rinku Singh का। पच्चीस गेंदों में अड़तालीस रन की पारी Andre Russell ने खेली थी, तो अट्ठाईस गेंदों में पैंतीस रन की पारी चार चौके एक छक्के की मदद से Rinku Singh ने खेली थी। गुजरात टाइटंस की टीम ये आठ आठ रन से मुकाबला डिफेंड करने में कामयाब रही, लेकिन कहीं ना कहीं गुजरात टाइटंस की जो एक जीत की पूरा श्रेय दिया गया वो दिया गया राशिद खान को। उन्होंने अपने चार ओवर के स्पेल में बाईस रन देते हुए दो विकेट चटकाए, तो यश दयाल ने दो विकेट, मोहम्मद शमी ने दो विकेट और एक एक विकेट अल्जारी जोसेफ और लॉकी फर्ग्यूसन ने चटकाया। लेकिन गुजरात टाइटंस की तरफ से hardik pandya ने सबसे बड़ी पारी खेली थी सड़सठ रनों की, और इसके साथ ही ऑरेंज कैप की लिस्ट में इस बल्लेबाज ने दावेदारी पेश कर दी है। आपको बता दें कि पॉइंट्स टेबल में ये टीम नंबर वन पर है, सात में से छह मैच जीती है, एकमात्र मैच हारी है। लेकिन hardik pandya छह मैचों में दो सौ पचानवे रनों के साथ दूसरे नंबर पर बने हुए हैं। इनका सीजन का ये तीसरा अर्धशतक था, जहां अभी तक तीस चौके और आठ छक्के लगा चुके हैं। तिहत्तर के एवरेज से बल्लेबाजी कर रहे हैं। इस बीच इनका स्ट्राइक रेट एक सौ छत्तीस का है, सत्तासी रन इनका हाईएस्ट स्कोर था। ये कंटिन्यू दोस्तों hardik pandya के बल्ले से रन आ रहे हैं, यही दोस्तों इसी वजह से ये दो सौ पचानवे रन पर है। तो मतलब hardik pandya का बेहतरीन कमबैक हुआ है। लेकिन मुकाबले के दौरान एक चीज़ काफ़ी निराश करती है फैंस को, वो ये है कि hardik pandya जब बल्लेबाजी कर लेते हैं और फील्डिंग का वक्त आता है तो hardik pandya मैदान पर नहीं रहते, वहां पर मैदान पर नजर आते हैं हमें राशिद खान कमान संभालते हुए। hardik pandya अपनी इंजरी की वजह से दोस्तों मैदान से बाहर नजर आते हैं। ये दिक्कत की बात है hardik pandya के लिए भी और टीम गुजरात टाइटंस के लिए भी, क्योंकि hardik pandya की जरूरत होती है टीम की। मैदान पर भी गजब की फील्डिंग करते ही करते हैं, कप्तान भी बेहतरीन है, लेकिन ऐसे में इनसे उम्मीद की जाती है कि थोड़ा और बेहतरीन करें, लेकिन hardik pandya ने जो भी करते हैं टीम के लिए वो टीम के श्रेय के लिए जाता है। तो hardik pandya की ये सड़सठ रनों की पारी बहुत काम की रही। एक सौ छप्पन रन ही तो बना पाई थी गुजरात टाइटंस की टीम, उसमें से 67 रनों का योगदान hardik pandya का था। इस समय hardik pandya की फॉर्म सही चल रही है, इसी वजह से ये बेहतरीन बल्लेबाज उम्मीद करते हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वापसी करेगा और कप्तान के रूप में इस सीजन वो भी एक अलग से जबरदस्त बात है। तो इस मुकाबले में गुजरात टाइटंस की टीम आठ विकेट से जीती। मुकाबले के हीरो राशिद खान बने, लेकिन हम सबके हीरो और हम जानते हैं hardik pandya क्या कर सकते हैं, तो इसलिए ऑलवेज बेहतरीन ऑलराउंडर है यहाँ पर hardik pandya, इसलिए हम इन्हें ही सबसे ज़्यादा तरजीह देते हैं। Venkatesh Iyer, दीपक हुडा, बाकी सभी ऑलराउंडर भी हैं, लेकिन अगर आप भी मानते हैं hardik pandya दुनिया के बेहतरीन ऑलराउंडर हैं रविंद्र जडेजा के बाद, तो एक लाइक जरूर करिएगा। Next9Sports की।